सब्सक्राइब कीजिए बी न्यूज़ चैनल को और सबसे पहले ताजा खबर जानने के लिए इस बेल आइकन को भी दबाएँ।
एससी एसटी एक्ट के खिलाफ देश भर के कई राज्यों में सवर्ण लामबंद होने लगे हैं। इस एक्ट में किए गए संशोधन को लेकर कई संगठनों ने आज भारत बंद बुलाया है। बंद का सबसे ज्यादा असर एमपी और बिहार में देखा जा रहा है। फिलहाल राज्य सरकार ने एहतियात के तौर पर मध्य प्रदेश के जिलों में धारा 144 लागू कर दी है। इसके अलावा पूरे प्रदेश में हाई अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं बिहार में कई जिलों में लोगों ने सड़कों और नेशनल हाईवे को जाम कर दिया है। सवर्णों ने आरा रेलवे स्टेशन के पास लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस को रोक दिया गया है। इसके अलावा यूपी, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में भी भारत बंद का असर देखने को मिल रहा है। राजस्थान में भी कई स्कूल, कॉलेज और मॉल को बंद कर दिया है। बता दें कि एमपी, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में इसी साल विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में इन विरोध प्रदर्शनों के कई सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। बिहार की राजधानी पटना समेत कई जिलों में दुकानें बंद। आरा में सवर्णों ने ट्रेनें रोकी। बिहार के मुंगेर और दरभंगा में भी प्रदर्शनकारियों ने ट्रेनें रोकी। यूपी की राजधानी लखनऊ में दुकानें बंद। वाराणसी में लोगों ने पुतले जलाकर विरोध प्रदर्शन किया। एमपी के 35 जिलों में हाई अलर्ट, सुरक्षा बलों की 34 कंपनियां तैनात। मुरैना में लोगों ने अपना विरोध दर्ज कराते हुए कारोबार बंद रखा। शिवपुरी में भी व्यापारियों ने अपनी दुकानें बंद रखी। दतिया में सड़कों पर सन्नाटा पसरा। महाराष्ट्र के ठाणे में लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया। राजस्थान के अलवर और कोटा में कई संगठनों ने दुकानें बंद रखी। मध्य प्रदेश में भी भारत बंद का व्यापक असर देखने को मिल रहा है। ग्वालियर में प्रदर्शन पर नजर रखने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया जा रहा है। एसडीएम नरोत्तम भार्गवी ने कहा, कई सुरक्षा बलों को तैनात किया गया है। हम किसी भी स्थिति का सामना करने के लिए तैयार हैं। कई जगहों पर धारा 144 लगा दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने याचिका पर सुनवाई करते हुए एससी एसटी एक्ट में तत्काल गिरफ्तारी न किए जाने का आदेश दिया था। इसके अलावा एससी एसटी एक्ट के तहत दर्ज होने वाले केसों में अग्रिम जमानत को भी मंजूरी दी थी। शीर्ष अदालत ने कहा था कि इस कानून के तहत दर्ज मामलों में तत्काल गिरफ्तारी के बजाय पुलिस को सात दिन के भीतर जांच करनी चाहिए और फिर आगे एक्शन लेना चाहिए। संसद में एससी एसटी एक्ट में संशोधन पारित किया। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला पलटते हुए एससी एसटी एक्ट को वापस मूल स्वरूप में बहाल कर दिया। हाल ही में ये संशोधित एससी एसटी एट्रोसिटी एक्ट फिर से लागू किया है। अब फिर से इस एक्ट के तहत बिना जांच गिरफ्तारी संभव हो गई।